नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम करेंगे वर्कशीट नंबर 83 यानी कार्यपत्रक तिरासी। ये 9 OCTOBER 2020 की वर्कशीट है। यहाँ पर बच्चे अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पर अपना क्लास और सेक्शन लिखेंगे और यहाँ पर अपने टीचर यानी अध्यापक का नाम लिखेंगे। आज हमारे पास एक song है, एक गाना है, हम उसको गाएंगे और उसके साथ साथ जैसा वो बोलेगा वैसे हम एक्शंस करेंगे। Sing the song and do the actions along, यानी हमें ये गाना गाना है और उसके साथ साथ एक्शंस करने हैं जैसा वो बोलेगा। चलिए मैं क्या करूँगा, इसमें तीन पैराग्राफ है, ठीक है। मैं पहले आपको एक पैराग्राफ गा के बताऊंगा, फिर आपको वो वैसे ही गाना है और फिर मैं उसका मतलब बताऊंगा और हम वैसे ही एक्शंस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहले पैराग्राफ में देखते हैं। This is the way we wash our face, wash our face, wash our face. This is the way we wash our face early in the morning. Wash, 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 wash. चलिए अब आप भी इस पैराग्राफ को इसी तरीके से गाएंगे, ठीक है। और उसके बाद मैं आपको इसका मतलब बता देता हूँ। सबसे पहले ये कह रहा है कि हम अपना face, अपना चेहरा इस तरीके से wash करते हैं यानी धोते हैं। अब आप जैसे भी अपना चेहरा सुबह सुबह धोते हैं या दोपहर को, शाम को, जब भी आप अपना चेहरा धोते हैं और जैसे भी उसको धोते हैं, आपको वैसा ही एक्शन करना है अपने हाथों से, ठीक है। आपको ये मानना है कि आपके हाथों में पानी है और अपना मुंह साफ करने का, चेहरा धोने का एक्शन करेंगे इसके साथ साथ। चलिए अगले पैराग्राफ में आते हैं। यहाँ पर वो बोल रहा है this is the way we brush our teeth, brush our teeth, brush our teeth. This is the way we brush our teeth early in the morning. Brush, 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 brush. यानी इसमें वो क्या बोल रहा है, वो हमारे दांतों को brush करने के लिए बोल रहा है। तो जैसे आप अपने दांतों को brush करते हैं, ये आप पैराग्राफ गाएंगे और अपने दांतों को brush करने की एक्शन करेंगे, ठीक है। चलिए अगले पैराग्राफ में चलते हैं। यहाँ पर वो कह रहा है This is the way we comb our hair, comb our hair, comb our hair. This is the way we comb our hair early in the morning. Comb, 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 comb. यानी यहाँ पर वो हमें बता रहा है कि हम अपने बालों में कंघी कैसे करते हैं। तो आप ये वाला पैराग्राफ गाएंगे और कंघी करने का एक्शन करेंगे, ठीक है। अब देखिए जब भी आप ये बोल रहे हैं जैसे comb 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 comb, तब आप ये एक्शन करेंगे। जब आप brush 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 बोल रहे हैं तो आप brush करने का एक्शन करेंगे। और जब आप wash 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 बोल रहे हैं तो आप अपना face wash करने का एक्शन करेंगे, अपना चेहरा धोने का एक्शन करेंगे। चलिए अब हम आगे कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। सबसे पहले आता है question number one, at what time do you get up in the morning. यानी यहाँ पर वो हमसे पूछ रहा है कि आप सुबह कितने बजे उठते हैं।
जैसे मान लीजिए मैं उठता हूँ सुबह छः बजे, तो मैं यहाँ पर लिखूँगा I get up at six o'clock in the morning. अब आप सात बजे उठते हैं तो आप यहाँ पर सेवन लिख सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से आप अपना सुबह उठने का टाइम बताएंगे। फिर वो पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर टू में, tell us about one good habit और क्वालिटी that you have, यानी अपनी किसी एक अच्छी आदत के बारे में हमें बताइए। तो जैसे हम यहाँ पर लिख सकते हैं I always wash my hands before eating, यानी मैं खाना खाने से पहले हमेशा अपने हाथ धोता हूँ। ठीक है, तो ये हमारी एक अच्छी आदत हो गई, हैबिट हो गई। आप यहाँ पर इसके अलावा कुछ और भी लिख सकते हैं जो आपको लगता है आपकी अच्छी हैबिट है। ठीक है, चलिए अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। Write any two things that you do in the morning, यानी कोई ऐसी दो चीज़ें लिखे जो आप सुबह सुबह करते हैं। जैसे कि मैं क्या करता हूँ, I take bath in the morning, यानी मैं सुबह सुबह नहाता हूँ। और मैं क्या करता हूँ, I eat breakfast in the morning, यानी मैं सुबह नाश्ता करता हूँ। ठीक है, तो इस तरीके से आप जो भी सुबह करते हैं उनमें से कोई भी दो काम यहाँ पर लिख सकते हैं।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए thank you and जय हिंद।